Hello friends, welcome to my channel Smart Learning Everyday. Today we will discuss about Kanthapura. Kanthapura जो ये वर्क है, ये नॉवल ये लिखी थी आपकी Raja Rao ने, इसके बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे हम आज Kanthapura के बारे में। Kanthapura की जो स्टोरी है, Kanthapura is the story of how Gandhi struggle for independence from the British came to a typical village Kanthapura in south India. South India में एक Kanthapura नाम का विलेज है एंड इसमें यही स्टोरी दिखाई गई है कि इंडिपेंडेंस के लिए, अपनी आज़ादी के लिए गांधी जी किस तरह से स्ट्रगल करते हैं। आगे हम डिटेल से डिस्कस करेंगे Kanthapura की पूरी स्टोरी। अभी इसके कुछ मेन मेन पॉइंट्स को हम डिस्कस कर लेते हैं। एंड ये जो वर्क है Raja Rao का, ये फर्स्ट वर्क है एंड best novel है। ये इनका फर्स्ट वर्क था एंड best novel है ये इनकी। एंड ये लिखा था इन्होंने 1929 में एंड पब्लिश्ड हुआ था 1938 में। एंड इसकी सेटिंग कहाँ है? साउथ वेस्ट विलेज Kanthapura में। एंड इसमें कैरेक्टर्स हैं, Kanthapura में कैरेक्टर्स हैं Moorthy, Rangamma, Achakka, Bade Khan, Ratna, Rachna, Bhatta, Patel, रंगे गौड़ा, ये इसके कैरेक्टर्स थे। And the story of the novel based on the theme of eternal struggle between good and evil is narrated by a widow. इसकी जो स्टोरी है Kanthapura की, वो एक विडो के थ्रू सुनाई जाती है, नरेट की जाती है। एंड इसमें गुड एंड बुल इविल किस तरह से एक दूसरे के साथ स्ट्रगल करते हैं उसी के बारे में डिटेल से डिस्कस किया गया है। And Kanthapura gives the realistic account of the Gandhian freedom Gandhian freedom struggle. And E M Forster has praised it is, E M Forster ने Kanthapura जो नॉवल है इसका प्रेस किया है the finest novel to come out of India. क्या प्रेस किया है? The finest novel to come out of India, ये कहा है गांधी ई एम फॉस्टर ने Raja Rao के Kanthapura वर्क के बारे में। अब Kanthapura जो वर्क है इसके डिटेल से हम डिस्कस कर लेते हैं समरी। एंड ये जो वर्क है अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करते हुए Raja Rao ने ये नॉवल लिखी थी Kanthapura. Kanthapura novel जो है Raja Rao ने कब लिखी थी? जब वो अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रहे थे। एंड ये फर्स्ट नॉवल है उनका। एंड ये उन्होंने चेन्नई मद्रास में लिखा था, ये मैं आपको बता ही चुकी हूँ। 1929 में लिखा था, 1938 में पब्लिश हुआ था। एंड इसकी सेटिंग कहाँ पे होती? साउथ वेस्ट विलेज Kanthapura में। एंड इसकी थीम क्या है? ऑल कास्ट को मिलकर गांधी जी के साथ जो है वो ब्रिटिश के अगेंस्ट लड़ना चाहिए। अगर सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो इसकी थीम क्या थी कि सभी कास्ट को मिलकर गांधी जी के साथ मिलकर क्या करना है, ब्रिटिश के अगेंस्ट लड़ना है अपने भारत को आज़ादी दिलाने के लिए। एंड इस जो ये Kanthapura स्टोरी है इसको बताती हैं Achakka, जो कि क्या है, एक बूढ़ी लेडी है, विडो है। एंड वो बताती है कि कैसे सरवाइव किया उन्होंने और सारी लेडीज़ ने। Achakka जो है इस स्टोरी को बताती हैं, नरेटर हैं इसमें, वो बताती हैं कि किस तरह से सारी लेडीज़ ने सरवाइव किया है। एंड इसमें एक कैरेक्टर है कैचम्मा।
केंचम्बा जो है वो इस विलेज की देवी हैं, इस गांव की रक्षा करती हैं। इस देवी ने गांव के लोगों को राक्षस और असुरों से सुरक्षित किया है। नेक्स्ट कैरेक्टर्स हैं इसमें Moorthy, Bhatta, Patel रंगे गौड़ा। ये Bhatta और Patel रंगे गौड़ा जो हैं वो क्या है, लंगोटधारी ब्राह्मण है, मतलब ये एक तरह से कहें तो लंगोटधारी फ्रेंड्स भी बोल सकते हैं आप। एंड Moorthy जो कैरेक्टर है वो इसमें मैन कैरेक्टर है। तो कहानी इस तरह से स्टार्ट होती है, इस नॉवल की समरी जो है वो इस तरह से स्टार्ट होती है। Moorthy जो है वन डे Moorthy को एक शिवलिंग मिलता है, Moorthy ने उसे स्थापित कर देता है। वन डे क्या होता है, Moorthy को एक शिवलिंग मिलता है, वो उस शिवलिंग को स्थापित कर देता है और क्या होता है, सारे ब्राह्मण उसकी पूजा करने लगते हैं। आफ्टर सम टाइम्स के बाद, कुछ समय के पश्चात Moorthy ने सबसे चंदा इकट्ठा करके चंदा इकट्ठा करना शुरू कर देता है और कहते हैं कि हम एक हरी कथा कराएंगे। फर्स्ट टाइम कहानी स्टार्ट होती है, आप Moorthy को एक शिवलिंग मिलता है, वो उस शिवलिंग की स्थापना करता है एंड then सारे ब्राह्मण जो हैं उस Moorthy की पूजा करने, उस शिवलिंग की पूजा करने लगते हैं। एंड कुछ समय के पश्चात Moorthy सबसे चंदा इकट्ठा करता है कि हम एक हरी कथा कराएंगे। एंड हरी कथा वो किसके थ्रू कराएंगे, जया रामाचार्य के थ्रू। एंड इस कथा में ये डिस्कशन करेंगे गांधी जी की कि गांधी जी हैं जो हैं वो किस तरह से ब्रिटिश से लड़ रहे हैं भारत को आज़ाद कराने के लिए। ये सब कुछ हम इस डिस्कशन इस कहानी में करेंगे। एंड Bade Khan, इसी टाइम पे क्या होता है, Bade Khan जो इसमें कैरेक्टर है पुलिस वाला है वो आता है, जो कि एक मुस्लिम पुलिस वाला है। Bade Khan आते हैं उसी टाइम पे एंड जो कि क्या है एक मुस्लिम पुलिस वाला है। इसे रहने के लिए किसी ने भी जगह नहीं दी, तो वो क्या है, वो एक साहिब के पास जाते हैं। Bade Khan को कोई भी रहने के लिए जगह नहीं देता है तो वो साहिब के पास जाते हैं जो कि एक लालची इंसान है। साहिब क्या एक लालची इंसान है जिसने उसे रहने के लिए जगह दी। एंड then उसके बाद क्या होता है, Moorthy ने सबको समझाया कि अपना खादी का सामान खुद बनाओ और ब्रिटिश, ब्रिटिशों से ना लिया करो। इससे क्या हो रहा है कि जो हम ब्रिटिशों से सामान ले रहे हैं, ब्रिटिश से सामान ले रहे हैं, हमारा देश क्या इससे घाटे की तरफ जा रहा है, गरीबी, गरीबी की तरफ जा रहा है। तो हमें अपना जो खादी का सामान है खुद ही बनाना चाहिए, ब्रिटिश से नहीं लेना चाहिए। एंड वो क्या, Moorthy जो है वो गांधी जी को फॉलो करता है एंड सबसे कहता है कि हमें भी गांधी जी को फॉलो करना चाहिए सबको। एंड Bhatta और Patel, Bhatta और Patel जो लंगोटधारी ब्राह्मण थे वो नहीं चाहते थे कि ऐसा हो, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो उनका सभी ब्राह्मणों को दबाकर जो रखना था, Bhatta, Bhatta और Patel जो थे वो सभी ब्राह्मणों को दबाकर रखते थे अपने अंडर। अगर वो गांधी जी को फॉलो करने लगेंगे सभी ब्राह्मण तो Bhatta और Patel क्या होंगे, उनका काम, वो उनका क्या होगा, उनको सपोर्ट नहीं करेंगे, जिससे कि वो सारे ब्राह्मण्स को दबा के नहीं रख सकेंगे। एंड Moorthy की माँ, पत्नी और मंदिर का पुजारी, इन सब ने सपोर्ट किया।
एंड इन दोनों को कौन सपोर्ट करता था? Bhatta एंड Patel को। Moorthy को तो किसी ने सपोर्ट नहीं किया, लेकिन Bhatta और Patel को Moorthy की माँ ने, Moorthy की पत्नी ने एंड मंदिर के पुजारी, इन सबने सपोर्ट किया Bhatta एंड Patel को। एंड Rangamma जो कि देवी थी, जो कि एक सॉरी Rangamma जो कि एक बूढ़ी महिला थी, वो काफ़ी अमीर थी। एक नया कैरेक्टर आता है इसमें इसी टाइम पे, Rangamma जो कि एक बूढ़ी महिला थी, वो काफ़ी अमीर थी, जिसने उसे सपोर्ट किया, Moorthy को सपोर्ट किया किसने? Rangamma ने। एंड सारे ब्राह्मण उसके खिलाफ हो गए, Moorthy के खिलाफ हो गए सारे ब्राह्मण। एंड मैसूर से एक ब्राह्मण आया ये देखने के लिए कि कौन है जो हमारे समाज को गंदा कर रहा है, सभी को एक मिलकर रहने की सलाह दे रहा है कि सभी कास्ट को मिलजुल कर रहना चाहिए, जो हमारे ब्राह्मण को गंदा कर रहा है, ब्राह्मण समाज को। उसने Moorthy की फैमिली को समाज से बाहर निकाल निकाल दिया। जब वो ब्राह्मण आया तो उसने क्या किया, Moorthy की फैमिली को समाज से बाहर निकाल दिया। Then क्या होता है, नदी के किनारे Moorthy की माँ की डेथ हो जाती है जब वो उसको निकाल देते हैं। एंड Moorthy जो है Rangamma के घर चला जाता है। उसने कुली को समझाया, जितने भी कुली थे उन्होंने, Moorthy ने उन सबको समझाया कि हमें पढ़ लिख कर आगे बढ़ना चाहिए, तुम्हें किस तरह से दबाया जा रहा है। एंड then उसी टाइम पे Bade Khan ने Moorthy के खिलाफ एक्शन लिया, क्योंकि वो कुलियों को भड़काने में लगा हुआ था। तो Bade Khan जो है पुलिस इंस्पेक्टर है, मुस्लिम पुलिस इंस्पेक्टर, उसने Moorthy के खिलाफ एक्शन लिया। एंड then रचन रचना जो है एक नया कैरेक्टर है इसमें, रचना नाम की एक कुली ने हिम्मत दिखाई, हिम्मत दिखाकर Moorthy को ज्वाइन किया। Moorthy जो है जब सब कुलियों को समझा रहा था कि हमें एकजुट होकर ब्रिटिश के खिलाफ लड़ना चाहिए, Gandhi ji का साथ देना चाहिए, तभी Bade Khan पुलिस इंस्पेक्टर उसके खिलाफ एक्शन लेते हैं। एंड then उनमें से ही एक कुली रचना, एक कुली रचना हिम्मत दिखाता है और Moorthy को ज्वाइन करते हैं। और सभी कुली महिलाओं ने Bade Khan के खिलाफ, जितनी भी कुली महिलाएं थी, Bade Khan की दाढ़ी पकड़ लेती हैं और इस सब की जिम्मेदारी क्या करती है, Moorthy ने ले ली। जब सारी लेडीज़ Bade Khan की दाढ़ी को पकड़ लेती हैं तो जो भी ये घटना होती है उसकी जिम्मेदारी कौन लेता है, Moorthy ले लेता है। एंड ये Gandhi ji का फॉलोवर था। Gandhi ji कहते थे कि हिंसा नहीं करनी चाहिए, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। तो इस सब का प्रायश्चित करने के लिए Moorthy क्या करता है, तीन दिन के लिए मंदिर में ध्यान करता है और वहाँ पर इसी उसकी केयर कौन करता है, Ratna. जब Moorthy ये प्रायश्चित करता है कि मैंने सही नहीं किया, उस सब की जिम्मेदारी, उस घटना की जिम्मेदारी Moorthy ले लेता है, तो उसका प्रायश्चित करने के लिए वो मंदिर में जाता है। एंड मंदिर में उसकी तीन दिन के लिए देखभाल कौन करता है, Ratna नाम की एक महिला ने करी थी। And then Moorthy and Patel, Moorthy and Patel ने मिलकर क्या की, एक मिनी कांग्रेस बनाई गांव में।
एंड दिवाली के दिन मूर्ति को Rangamma के घर से पुलिस पकड़ लेती है और रचना एंड सारे गांधीवादी पुलिस पर टूट पड़ते हैं। जब दिवाली के दिन मूर्ति को Rangamma के घर से पुलिस पकड़ लेती है तो रचना और जितने भी सारे गांधीवादी थे पुलिस पर टूट पड़ते हैं। तो पुलिस ने सबको पीटा और सत्रह लोगों को अपने साथ ले गई। देन क्या होता है, जेल में Rangamma ने एडवोकेट भेजा शंकर को हायर किया और मूर्ति की हेल्प के लिए भेजा। मूर्ति की हेल्प के लिए कौन एडवोकेट आते हैं? शंकर, जो कि Rangamma भेजती हैं। एंड इस आंदोलन को जारी रखा जा सके, ताकि क्या हो, इस आंदोलन को जारी रखा जा सके। तीन महीने तक मूर्ति जेल में रहता है। तब तक गांव की सारी लेडीज़ ने इसका मान, इसकी कमान संभाल ली थी। एंड देन मूर्ति के आते ही तीन महीने के बाद जब मूर्ति आता है तो मूर्ति ने इस आंदोलन की कमान संभाली। एंड इसने सबसे कहा, सब गांधी सब खादी बुनोगे, झूठ नहीं बोलोगे, हिंसा नहीं करोगे। मूर्ति जेल से आके सबसे क्या कहता है, खादी बुनोगे, झूठ नहीं बोलोगे और हिंसा नहीं करोगे, क्योंकि वो गांधी जी का समर्थक था, गांधी जी को फॉलो करता था मूर्ति। एंड इसी टाइम गांधी जी नमक बना रहे थे। एंड देन खबर आती है कि गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया है। तभी दो दिन के बाद सभी मिलकर जहाँ शराब बनती है वहाँ जाकर तोड़फोड़ शुरू कर देते हैं। तभी पुलिस वाले आकर लोगों को अरेस्ट करके ले जाते हैं। एंड आसपास के लोग भी इन्हें क्या करने लगते हैं, ज्वाइन करने लगते हैं। इस शराब के अड्डे को तोड़कर रहेंगे हम, इस शराब के अड्डे नहीं चलेंगे। देन पुलिस को गुस्सा आता है और पुलिस क्या करती है, मूर्ति, Ratna, Rangamma तीनों को घायल कर देती है। किस किस को घायल करती है पुलिस? मूर्ति, Ratna एंड Rangamma को। देन क्या होता है, कुली में उन्हें ज्वाइन कर लेते हैं, जितने भी कुली होते हैं उन्हें ज्वाइन कर लेते हैं। और तब शराब के चौबीस अड्डे बंद कर दिए जाते हैं, क्योंकि शराब ही इस आंदोलन की रुकावट बन रही थी, जिसकी वजह से ये आंदोलन सफल नहीं हो रहा था। वहीं Bhatta और कुछ ब्राह्मण इसका विरोध करने कर रहे थे और पुलिस ने डिसाइड किया कि इस आंदोलन के लीडर्स को पकड़ा जाए, तभी ये आंदोलन बंद होगा। तो मूर्ति एंड Rangamma को पकड़ लिया जाता है क्योंकि वही इसके लीडर थे। एंड एक पुलिस वाले ने Ratna का रेप भी कर दिया था तथा एंड उसके बाद क्या होता है, Achakka एंड बाकी औरतों ने इस आंदोलन की बागडोर संभाल ली और Bhatta को, Bhatta का जो घर था वो जला देते हैं, Bhatta के घर को जला देते हैं। एंड उसी टाइम पे यूरोप के लोग Kanthapura में लोगों की ज़मीन खरीदने में लगे हुए थे। तो तभी Achakka एंड बागी महिलाएं सोचने लगी कि क्या हमारी जीत होगी। एंड तभी प्रोटेस्ट कर, कर रहे लोगों में से एक ने गांधी जी का झंडा लहरा दिया। उस टाइम पर झंडा लहराना बहुत बड़ी बात होती थी। देन पुलिस वाले ने देन पुलिस वाले ने प्रोटेस्ट कर रहे लोगों पर गोलियां चला दी।
देन क्या होता है, जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे उन पर पुलिस क्या करती है, गोलियां चला देती है। बट इन लोगों ने अभी तक हिंसा नहीं की थी। महिलाओं ने खुद को गन्ने के खेत में छुपाना शुरू कर दिया, उनको भी पकड़ पकड़ कर मारना शुरू कर दिया। बट Kanthapura के लोगों ने भागते भागते अपने गांव Kanthapura को जलाकर चले गए। Kanthapura के जो लोग थे भागते भागते उन्होंने क्या किया, अपने गांव को जलाकर चले गए। इस कहानी के एंड में खुद गांव वालों ने अपने गांव को ही जला दिया। इसके बाद पास के गांव काशीपुरा में खुले दिल से वेलकम किया गया। काशीपुरा के जो लोग थे उन्होंने Kanthapura के सब लोगों का खुले दिल से वेलकम किया, स्वागत किया एंड उनको पिलग्रिम्स ऑफ महात्मा कहकर बुलाया गया। क्या कहकर बुलाया गया? पिलग्रिम्स ऑफ महात्मा। एंड इसके बाद लोगों ने अपनी अपनी जान बचाई, Moorthy को छोड़ दिया गया। Moorthy ने Gandhi ji को फॉलो करना बंद कर दिया क्योंकि उनका मानना था Gandhi ji British के सामने कुछ ज़्यादा ही झुक रहे थे। एंड उसके बाद Moorthy ने Gandhi ji को फॉलो करना छोड़ दिया। उन्होंने किसको ज्वाइन किया? जवाहरलाल नेहरू को फॉलो करना शुरू कर दिया। किसने? Moorthy ने। एंड उसके बाद Rangamma अभी भी जेल में ही थी। Patel रंगे वापस गांव में आ गया और उसने Achakka से कहा, गांव वालों की ज़मीन सब बॉम्बे वालों को बेच दी गई है। ये थी Kanthapura की स्टोरी। आई होप फ्रेंड्स आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड कमेंट करना ना भूलें फ्रेंड्स। आपके लाइक एंड कमेंट्स हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। Good day, take care, bye bye friends.